मेरे चैनल पर market Ki information पर लेकर आ गया एक शानदार वीडियो। और यहाँ पर देखिए market के अंदर में पॉजिटिवनेस देखने को मिली एंड सडनली market जो है नीचे की तरफ आपको डाउन देखने को मिला। और वो डाउन देखने की जो है ना वो प्रॉपर एक वजह थी क्यों डाउन गया है। यहाँ पर मैंने आपको पहले ही बोला यहाँ पर हो रही है भैया प्रॉफिट बुकिंग, और प्रॉफिट बुकिंग के अंदर मैंने आपको पहले ही बोला कि पीएसयू स्टॉक्स जो है ना वो थोड़े से आउट ऑफ फोकस हो गए हैं। थोड़े से आउट ऑफ फोकस होने का मतलब कि लोग अब इनके अंदर में जो है प्रॉफिट बुकिंग करना चाह रहे हैं और अपने फंड को जो है ना वो इकट्ठा करना चाह रहे हैं, ये सोच के कि market जो है ना वो इलेक्शन के बाद में नीचे की तरफ में गिरेगा। तो लोगों की यही साइकोलॉजी बनी हुई है, इसलिए लोग अपने पोर्टफोलियो के अंदर में शेयर बेचते जा रहे हैं और अपना कैपिटल इकट्ठा करता जा रहे हैं ताकि जब market नीचे जाए तब वो उसको लो प्राइस में खरीद सकें। तो क्या market में ये स्ट्रेटेजी अपनाना सही है? मुझे लगता है कि ये स्ट्रेटेजी पूरी तरीके से सही नहीं है, क्योंकि market के अंदर में चलिए मान लीजिए आपके 60-70% जो लोग हैं वो इसी साइकोलॉजी को अपनाते हैं, तो बेशक market नीचे की तरफ में ड्रैग तो करेगा, लेकिन कुछ स्टॉक जो होंगे वो आपकी इस स्ट्रेटेजी को नहीं फॉलो करेंगे, वो ब्रेकआउट करेंगे रिवर्स डायरेक्शन के अंदर में। तो वो जो रिवर्स डायरेक्शन में ब्रेकआउट करेंगे ना वो स्टॉक तो आपके हाथ नहीं आने वाले, सबसे पहली बात। दूसरा जो एक एग्जांपल लेता हूँ, जैसे मान लीजिए गोदरेज प्रॉपर्टी का एग्जांपल ये 11% अप था, ये अभी 11% क्यों अप था? हमने ऑलरेडी इसको हमारे three hundred rupees per month वाले प्लान के अंदर में हमने ऑलरेडी ये न्यूज़ एक दिन पहले दे दी थी। पीएसयू का स्टॉक का जैसे हम अगर चाहें तो एग्जांपल ले लेते हैं आरईसी का, आप यहाँ दे सकते हैं 10% का लोअर सर्किट ही लग गया था एक बार के लिए। तो इसमें या मैं बात करूँ पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन की, तो ये भी जो है आपको देखने को मिला 10% से आसपास में जो आपको डाउन देखने को मिला। तो इसलिए मैंने आपको बोला कि PSU stock out of focus हो गए हैं, उनके अंदर प्रॉफिट बुकिंग आपको देखना ज़्यादा देखने को मिलेगा, जैसे कि पीएसयू बैंक्स भी। अब आप बोलेंगे यार टाइटन का शेयर तो पीएसयू के अंदर में आता नहीं है, फिर ये क्यों गिर गया? तो ये क्वार्टर की रिजल्ट की वजह से ये नीचे की तरफ में गिरा, लेकिन हमने यही स्टॉक नीचे गिरना था, इस स्टॉक को अपने टॉप से नीचे की तरफ में जाते हुए, तो इस स्टॉक को हमने यहाँ पर सेल मारा और यहाँ पर बाय मारा और यहाँ पर इंट्राडे के अंदर में प्रॉफिट कमाया कम से कम 130 पॉइंट का। तो अगर आप काम करते हैं इंट्राडे के अंदर में तो देखिए कोटक बैंक की बाय का भी मैंने कॉल दिया था जो कि 7% अप था। उसके अलावा यहाँ पर सेल किया टाइटन के अंदर में, तो सेल टाइटन के अंदर में आया। बाकी जो दो स्टॉक हैं वो एक्टिव नहीं हुआ, लेकिन जो एक्टिव हुआ जैसे कोटक बैंक एक्टिव हुआ, टाइटन ब्लास्ट हुआ, तो टाइटन के अंदर में हमने काफ़ी बढ़िया जो है ना वो प्रॉफिट निकाल के दिया। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमने बयालीस सौ रुपये का ईजिली प्रॉफिट निकाल के दिया। इसकी प्राइसिंग है थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ की। यहाँ दिए गए नंबर पर आप कॉल या मैसेज कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें तो चल रही है, उसके साथ साथ एक चीज़ और चल रही है कि हर्ष गोयनका बोले कि हर्षद मेहता वाला स्कैम वापस आने वाला है और यहाँ पर जो ब्रोकर्स हैं उन्होंने इनका बयान जो है दुर्गा, दुर्भाग्यपूर्ण बताया, ठीक है। हर्षद मेहता और केतन पारेख वाला जो स्कैम है ना, वो वापस आने वाला है। इन्होंने एक ट्वीट किया और ट्वीट किस पर किया? ट्वीट किया इन्होंने बेसिकली ट्विटर पर, ठीक है, जो पहले ट्विटर था और अब जो है चेंज हो गया। तो यहाँ पर उन्होंने कहा है कि बेसिकली यहाँ पर कोलकाता के जो बेसिकली बिजनेसमैन है, कंपनियाँ, वो अपना प्रॉफिट बड़ा चढ़ाकर बता रही हैं। उसके अलावा गुजराती और मारवाड़ी ब्रोकर्स हैं, वो आपस में मिलकर काम कर रहे हैं। तो फॉल्स यहाँ पर आपको सारी चीज़ दिख रही है, लेकिन ये सारा का सारा जो है ब्रोकर्स जितने भी थे ना, उन्होंने इसको दुर्भाग्यपूर्ण बताया। अब एक शेयर पर आपको दो सौ बीस रुपए नहीं दो सौ चालीस रुपए का डिविडेंड दिलवाने जा रहा हूँ और इस कंपनी का जो नाम है वो भी बताता हूँ। इसका नाम है ओ एफ एस एस और एक Oracle financial service software limited. एक शेयर पर दो सौ चालीस रुपए का डिविडेंड कंपनी इसको दे रही है। हालाँकि अगर आप पेड ग्रुप के अंदर में होते तो आपको ओ एफ एस एस आज खरीदने का मौका मिल जाता, ताकि आपको कल डिविडेंड के लिए आप उसको अप्लाई हो सकते थे, एप्लीकेबल हो सकते थे बेसिकली। लेकिन अब आपके हाथ से ये चीज़ निकल चुकी है, तो इसके लिए हमारे पास में थ्री हंड्रेड पर मंथ वाला ग्रुप है, वो मैं आपको बताता हूँ। जो थ्री हंड्रेड वाला ग्रुप है उसमें बता दिया जाता है। देखिए गोदरेज प्रॉपर्टी की जो न्यूज़ है जिसकी वजह से ऊपर गया वो आपके सामने है। किस किस का क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी अच्छा है वो आपके सामने है। उसके अलावा टाटा पावर के अंदर में क्या न्यूज़ थी जो एस जे के साथ में उन्होंने करार किया था उसका भी जो है यहाँ पर है। पारस डिफेंस का है, आर ई सी के बारे में भी यहाँ पर जो है आपको देखने को मिला है। और ये सारी न्यूज़ आपको इंग्लिश और हिंदी, हिंदी के अंदर भी मिल जाती है, वो भी मार्केट खुलने से पहले। उसके अलावा स्टॉक स्प्लिट ओरेकल की ये न्यूज़ आपके सामने, एस सी एल की न्यूज़ का डिविडेंड आप, आपके सामने। उसके अलावा किसके अंदर में फ्राइडे को इनसाइडर ट्रेडिंग हुई तो देखिए पाँच करोड़ अस्सी share S B F C finance में जो है वो बेचे गए, अपोलो माइक्रो सिस्टम में बेचे गए हैं छत्तीस लाख शेयर। और बड़े शेयरों के अंदर में किसमें ब्लॉक डील्स हुई है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। ब्लॉक बाइंग किसके अंदर में हुई है वो भी आपको मिल गया। उसके अलावा इंटरनेशनल न्यूज़ आपको मिल गई। उसके अलावा ये सारी न्यूज़ इंग्लिश, हिंदी इंग्लिश में मिल जाती है। शेयर्स रिकमेंडेशन जो आपको मिलते हैं with target and stop loss, जो कि रोज नहीं मिलते हैं लेकिन हमेशा जब भी बीच बीच में आते हैं तो कम से कम एक महीने में दस शेयर आपको दिए जाते हैं इजीली, और दस के दस शेयर ही जो है आपको रिटर्न देते हैं। यहाँ पर बात करते हैं मल्टीबैगर स्टॉक की। दस पैसे का शेयर बाईस रुपए के पार चला गया, जिसका basically Raj rayon industry share के बारे में हम बात करते हैं, करोड़पति बनाने वाला शेयर जिसको ये बोला जाता है। पांच साल के अंदर में बाईस हजार आठ सौ पचास परसेंट का रिटर्न दिया। आप देखिए ये शेयर जो है ना ऊपर जा रहा है, लेकिन इसका कोई तुक नहीं है, मतलब कोई तथ्य नहीं है। टेक्निकल वाइज है ना ये शेयर जो है स्ट्रांग नहीं है, फंडामेंटल वाइज भी ये शेयर स्ट्रांग नहीं है। तो ये शेयर ऊपर क्यों जा रहा है भैया? ये ऑपरेटर बेस्ड शेयर है यहाँ पर, इसलिए ये ऊपर जा रहा है। बाकी इसका कोई ताबड़तोड़ इतना बड़ा रिटर्न कोई दे दे ऐसा नहीं हो सकता।
के बारे में बस एक ही न्यूज़ पॉजिटिव थी कि वो क्वार्टरली जो उसके रिज़ल्ट थे, लगातार तीन क्वार्टर से उसको पॉजिटिव इम्पैक्ट मिल रहा था। और पहली बार अगर ईयरली की अगर हम बात करें तो नेगेटिव से पॉजिटिव रिटर्न में आई थी, लेकिन यहाँ पर एक 641 करोड़ का प्रॉफिट भी है। अब वो छह सौ इकतालीस करोड़ का प्रॉफिट कहाँ से है भैया? वो अदर इनकम का प्रॉफिट है, उसका मेजर या मेन बिज़नेस का नहीं है। जैसे आपने मान लो कोई लैंड या बिल्डिंग बेच दिया, कोई मशीनरी बेच दी, तो उसका क्या होगा, वो एक कैपिटल गेन हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। लेकिन वो बिज़नेस से नहीं आ रही है, तो आपने कोई चीज़ बेच दी है, वो एक बार ही तो बेचोगे, हर बार नहीं बेचोगे, इसलिए इस प्रॉफिट को कंक्लूड नहीं करते हैं, इसको ही कंक्लूड किया जाएगा। और बात कर लेते हैं अब एम्बेसडर कार बनाने वाली कंपनी के अंदर में जो है तूफानी तेजी आपको देखने को मिली। बारह रुपए से शेयर जो है बारह दिन के अंदर में ये शेयर 122 परसेंट उछल गया है। अट्ठारह उन्नीस रुपए पर शेयर ट्रेड करता था, वहाँ से चालीस रुपए के आसपास पहुँच गया है। अब ऐसा क्यों हुआ है उसके बारे में भी हम जान लेते हैं। तो सर मोटर की तरफ में चलते हैं। भैया इन्फ्लुएंस वाली कंपनी तो है नहीं, कंपनी का मार्केट कैप काफ़ी बड़ा है, 900 करोड़ के आसपास में है, तो कंपनी बहुत अच्छी है, फिलहाल के लिए बड़ी कंपनी है, इन्फ्लुएंसिंग नहीं हो सकती। उसके अलावा अगर हम आगे चले तो चार ही कंपनी जो है इसके पीयर कंपैरिजन में आपको देखने को मिल रही है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ जो है आपको वो काफ़ी आकर्षित कर रही है, जो है इसका रिजल्ट। भैया इसने जो पिछले क्वार्टर्स के अंदर में कुछ नहीं कमाया, वो इस क्वार्टर के अंदर में इसने काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट कमाया। उसके अलावा यहाँ पर अगर वही नेट प्रॉफिट्स को अगर आप देखेंगे तो जो कंपनी लॉस करती जा रही थी, यहाँ पर भी लॉस थे, यहाँ पर भी लॉस थे। अब देखिए नेट ये जो है प्रॉफिट आया था, ये प्रॉफिट था अदर इनकम से, बाकी उसके बाद में जो प्रॉफिट थे वो अदर इनकम से हो रहे थे, लेकिन अभी वाला जो प्रॉफिट हुआ ना, करंट प्रॉफिट, ये जो करंट प्रॉफिट है ये है बेसिकली मेजर बिजनेस इनकम से। रिजर्व एंड बोरोइंग्स के अंदर में तो ऐसा कुछ खास देखने को मिला नहीं था। फिलहाल के लिए बोरोइंग्स इन्होंने कंपनी ने क्या कर दिए, वो जीरो कर दिए हैं। जो अब तक देखने को नहीं मिला था वो बोरोइंग्स कंपनी ने जीरो कर दिया, मतलब कंपनी क्या हो गई, डेट फ्री। कंपनी के अंदर में क्या हो गया, रिजल्ट पॉजिटिव। कंपनी के अंदर में सब चीजें जो है अच्छी आने लग गई। और ये मार्च 2024 के बारे में बता रहा हूँ, शेयर होल्डिंग के अंदर में ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ा है, लेकिन शेयर होल्डर जो है वो बड़े हैं पहले की मुकाबले। तो यहाँ पर यही बताऊँगा कि Hindustan motors जो है वो रिकवरी के ऊपर में, और ये इसके बारे में मैंने वीडियो जो है आई थिंक शायद मैंने आ, छह महीने पहले के आसपास में बनाया होगा, तब मैंने कहा था कि ये ऐसी कंपनी है जो एक रिवाइवल कर सकती है टाटा मोटर्स की तरह, और वही होता हुआ देखने को फिलहाल यहाँ पर मिल रहा है। तो ये कंपनी जो है वो आप अपने पोर्टफोलियो में डाल के रख सकते हैं इजीली तरीके से, और यही आपको जो है काफी अच्छा प्रॉफिट दिलवा भी सकती है। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। किसी ग्रुप से जुड़ना तो दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। दूसरों को जरूर शेयर करना, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।